Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 18, ठीक है। ScienceSubject की है बेटा, 7th class के बच्चों के लिए 2 तारीख की है, जिसमें हमारा न्यूट्रिशन इन एनिमल्स, ठीक है, ये चैप्टर है जिसमें आज हम क्या पढ़ेंगे, डाइजेशन पढ़ेंगे कि डाइजेशन होता क्या है। तो देखो, look at the following picture. तो आपको यहाँ पर पिक्चर्स को देखने को बोला है, जिसमें बेटा देखो, the goat is eating leaves, तो जो बकरी है वो क्या खा रही है, पत्तियाँ खा रही हैं पौधों की। The lion is eating meat, तो जो लायन है, शेर है, वो क्या खा रहा है, मांस खा रहा है, ठीक है। The crane is eating fish, यानी कि जो वक है, बगुला है बेटा, वो क्या खा रहा है, मछली को खा रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ से तुम क्या समझ रहे हो, तो ये कुछ ना कुछ खा रहे हैं, ठीक है, भोजन ग्रहण कर रहे हैं। Why do you animals eat food, तो ये भोजन क्यों खाते हैं। How do they get their food, और ये किस तरीके से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो देखो बेटा, यहाँ से हम जानेंगे animals get their food from the plants. जो एनिमल्स होते हैं वो अपना भोजन प्लांट से लेते हैं, either directly by eating plants as high herbivores and indirectly by eating animals that eat plants as carnivores, ठीक है। तो अब क्या कहना चाह रहे हैं कि एनिमल क्या करते हैं, अपना भोजन पौधों से लेते हैं, या तो डायरेक्टली लेते हैं या इनडायरेक्टली। डायरेक्टली जो लेते हैं यानी कि जैसे बकरी ने खाए थे बेटे पेड़ पौधे, उम, खाए थे, या हाथी हो गए, गाय हो गए, घोड़े, ये सब क्या खाते हैं, पेड़ पौधे खाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गए, हर्बीवोर्स बोला जाएगा इनको, ठीक है। हर्ब मतलब क्या होता है बेटा, झाड़ी, ठीक है। तो इनको, ठीक है, तो झाड़ी नहीं शाखाएं, ठीक है, तो शाखाओं को, पत्तियों को खाते हैं, इसलिए इनको क्या बोला जाता है, हर्बीवोर्स बोला जाता है। और इनडायरेक्टली जो खाते हैं एनिमल्स को, ठीक है, कुछ जैसे ये हो गया, ये किसको खाता है बेटा, मांस को खाता है, जैसे हिरन को खा गया, बकरी को खा गया। तो ये क्यों खाता है, इसने, बकरी ने तो पेड़ों को खाया, ठीक है, और बकरी को किसने खाया, शेर ने खाया। तो कुल मिलाकर एक तरीके से देखें तो शेर भी किस पर, पौधों पर ही डिपेंड है। अगर बकरियां पौधे नहीं खाएंगी तो ये मर जाएंगी, ये नहीं रहेंगी तो शेर क्या खाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर हम ये कहेंगे सभी जीव जंतु या तो सीधे तौर पर या फिर ड-, मतलब कि इनडायरेक्टली क्या करते हैं, पौधों पर ही निर्भर हैं अपने भोजन के लिए। और जो डायरेक्ट पौधों को खाते हैं वो हर्बीवोर्स कहलाते हैं, और जो पौधे खाते हैं उन जंतुओं को अन्य जंतु खाते हैं वो कार्निवोर्स कहलाते हैं। यानी कि शेर क्या हो गया, कार्निवोर्स, ठीक है, जो मांस खाता है इसको बोलेंगे मांसाहारी, इसको शाकाहारी। Some animals eat both plants and animals, ठीक है, तो इनको क्या बोला जाता है, ओमनीवोर्स। जो प्लांट को भी खाते हैं और जंतुओं को भी खाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं, ओमनीवोर्स कहलाते हैं।
All the organism including human humans require food for growth, repair and functioning for the body. ठीक है, तो बेटा आप देखो ये भोजन तो लिया, लेकिन ये करता क्या हमारे शरीर में? सभी जितने भी जीव जंतु हैं, मनुष्य को भी मिलाकर सभी को भोजन किस लिए रिक्वायर होता है? ग्रोथ के लिए, वृद्धि के लिए शरीर की, रिपेयरमेंट के लिए हमारे शरीर की, ठीक है, और फंक्शनिंग ऑफ द बॉडी, और हमारा जो बॉडी है वो अच्छे तो सही तरीके से कार्य कर सके। ठीक है, अब न्यूट्रिशन क्या होता है बेटा? Nutrition includes nutrient requirement, mode of intake of food and its utilization in the body. तो न्यूट्रिशन टर्म का मतलब क्या है? न्यूट्रिशन इंक्लूड करता है न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट, मतलब हमारे शरीर को किन किन न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है, और mode of intake of food यानी कि तरीके क्या हैं भोजन को लेने के, and its utilization in the body, और इसका हमारे शरीर के अंदर क्या उपयोग है। ये तीनों पॉइंट्स जो हैं हमारे न्यूट्रिशन के अंदर आते हैं। ओके, अब इसके बाद हम न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, हमने अभी एक टर्म पढ़ी थी न्यूट्रिएंट्स। तो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं बेटा? कंपोनेंट ऑफ फूड, जो कि आप सिक्स क्लास में पढ़ चुके हो, ठीक है, न्यूट्रिएंट्स होते हैं such as carbohydrate, fats, proteins are very important for energy and growth of the body. तो जो कंपोनेंट होते हैं न्यूट्रिएंट्स के वो क्या होते हैं? इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है, जैसे कार्बोहाइड्रेट, फैट्स एंड प्रोटीन हम किसके लिए ज़रूरी होते हैं? हमारी बॉडी की एनर्जी, हमारे शरीर को एनर्जी चाहिए कोई भी कार्य करने के लिए, ठीक है, इसके लिए ज़रूरी होते हैं और ग्रोथ के। अब देखो बेटा, but these component of food such as carbohydrate are complex substance. जो कंपोनेंट होते हैं, ठीक है, कंपोनेंट कौन से हो गए? जो कि कार्बोहाइड्रेट, फैट्स एंड प्रोटीन्स, लेकिन इनमें से जो कार्बोहाइड्रेट होती है वो क्या होते हैं? कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, ये इनको हम सीधे तौर पर कुछ जंतु नहीं पचा सकते, तो उसके लिए उनको क्या करना पड़ता है, पहले एक जटिल रूप से यानी कि कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस से इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ता है, जब जाकर इसको सभी जीव जंतु ले सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए क्या लिखोगे यहाँ पर, these complex substance can not be used by body directly, तो इनको हम डायरेक्टली यूज नहीं कर सकते, so they are broken down into the simpler substance. तो हमें इनको पहले क्या करना पड़ता है, सिंपलर सब्सटेंस के अंदर तोड़ना पड़ता है, जब हम इसको ईजिली डाइजेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम सीधे बेटा पेड़ पौधों को नहीं खा सकते, ओके, अन्य जीव जंतु खा लेते हैं लेकिन हम नहीं खा सकते, हम पहले इनको उबालते हैं तब जाकर हम इनको अच्छे से पचा सकते हैं। अब पचाना वर्ड बार बार सुन रहे हो, डाइजेशन, तो डाइजेशन होता क्या है? The breakdown of the complex component of food into simpler substances is called digestion, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस का सिंपलर सब्सटेंस में ब्रेकडाउन क्या कहलाता है? डाइजेशन कहलाता है, ओके। अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। देखो, write the name of three animals which eats plant. तो उन एनिमल्स के नेम लिखो जो कि क्या करते हैं, प्लांट्स खाते हैं। जैसे कि क्या हो गया बेटा, गोट हो गई, बकरी हो गई, और कौन खाता है, काऊ खाती है, ठीक है, हॉर्स खाता है, ओके। इस तरीके से और भी लिख सकते हो, बफेलो लिख सकते हो, एलिफेंट भी क्या करता है, घास खाता है और पत्तियाँ खाता है, ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन क्या है, dash and fats are used for energy and proteins are for dash of the body. तो यहाँ पर क्या आएगा, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स। तो ये दोनों क्या होते हैं, हमारी एनर्जी के लिए ज़रूरी होते हैं, हमारे शरीर की ऊर्जा के लिए। एंड प्रोटीन्स किस लिए ज़रूरी होते हैं, proteins are for the growth, ठीक है, हमारे शरीर की ग्रोथ के लिए ज़रूरी होते हैं, ठीक है। स्पेलिंग बेटा मैं दोबारा लिख देती हूँ, नहीं तो आप यहाँ से लिख दो कि are growth of our body, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by the digestion. Digestion से मतलब क्या है बेटा, तो डाइजेशन देखो, the breakdown of the complex component of food into simpler substances is called digestion. तो आप इसमें लिख दोगे थर्ड में ये। फोर्थ है why is the digestion needed for animals. तो डाइजेशन जो है वो एनिमल्स के लिए ज़रूरी क्यों होता है, तो यहाँ से देखो बेटा कि यहाँ से ये हटा देना, आप लिखना the component of the food such as carbohydrate are complex substance, these complex substances can not be used of by the body directly, इसको हम डायरेक्टली नहीं ले सकते, इसलिए so they are broken down into the simpler substance by the process of by the process of digestion, ठीक है, आप इसमें ये लिख दोगे, ओके। तो ये आपका फोर्थ का आंसर हो जाएगा यहाँ से, the component of food such as carbohydrate are complex substance, these complex substances can not be used by the body directly, so they are broken down into the simpler substances, okay. तो ये थी बेटा आपकी आज की वर्कशीट। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। इस वीडियो में इतना ही, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.